पत्रकारों ने जताया सोग, दो मिनट का रखा मौन, आज साथ फर्वरी को कानपूर के रहने वाले इलेक्ट्रोनिक मीडिया के बरिष्ट पत्रकार दिकास सर्मा के निधन और मुरादावाद के पत्रकार साथ ही उवेद बार्शी के दादा जी और ताया जी के निधन पर रविवार को सिविल लाइन के अंबेटकर पार्क में सोक सवा का आयोजन किया गया देहवसान की सूचना मिलने पर उत्तर प्रदेश वर्किंग जनरलिस्ट यूनियन मुरादावाद यूनिट के सवी सदस्यों ने सिविल लाइन छेतर इस्थित अंबेटकर पार्क में सोक सवा का आयोजन करते हुए दो मिनिट का मौन ब्रत रखा साथ ही सवी ने इस वर से द दुख की गड़ी को सेहन करने की सकति परदान करने की प्राथना की इस गहन दुख की गड़ी में उत्तर प्रदेश वर्किंग जनरलिस्ट यूनियन मुरादावाद यूनिट के सवी साथ ही उनके साथ खड़े हैं इस दोरान सोक सवा में उत्तर प्रदेश वर्किंग जनर ESU Unión کے ہمارے اہم رکن بھی ہیں, عبید وارسی صاحب उनके दादा का और उनके ताया का इंतिकाल हुआ और एक ही हफते के अंदर याँनी दस दिन के गैप में जो है इन दोनों का इंतिकाल हुआ और ये बड़े दुख की बात है और बड़ी तकलीफ की बात है हम सब लोग और तो कुछ नहीं कर सकते हैं, अपने साथियों को दुख बाटने की कुछ कोशिश कर सकते हैं तो ये प्रोग्राम हमने इसलिए किया है, अल्ला ताला जो मर्हुमीन हैं उनको जन्नत नाला मकाम अता फर्माया और उनकी मद्वरत अता फर्माया ऐसे हमारे एक और साथी हैं रिपब्लिक चैनल में थे विकाश शर्मा जी उनका अचानक भी लंबी बिमारी हुई और अर्पदाल महुं का दिहान हुआ हम लोग उनके लिए भी बहुत दुखी हैं और हमने यहां जो ये दो मिनट का किशा की खामोशी इख्तियार की और हमार केहना है कि उने भी उपर वाला जो है उनकी आत्मा को शांती है तो आज हम पत्रकार शेशेशेशन के साथी जिए अमबेट कर पार्क में हम उनके साथ खड़े हैं हमारे एक साथी है विकाश सर्माजी जो जिनका आकस्मिंग धन्त हो गया है इस दुख्की घड़ी में हम प आत्मा की सांती के निये हम लोगों ने दो मिट का मौन धान किया है तकि भगवान उनकी आत्मा को सांती है